दोस्तों आपकी स्क्रीन पे कुछ मैं आपको दिखा रहा हूँ प्रोसेस के अंदर केमिकल, पेट्रोकेमिकल, मैकेनिकल वालों के लिए, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए, इंस्ट्रूमेंटेशन वालों के लिए, सिविल वालों के लिए, सभी के लिए वैकेंसी आई हुई है BPCL की तरफ से। वीडियो को पूरा देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, तभी समझ में आ पाएगी। कुछ जगह डिप्लोमा वाले एलिजिबल है, कुछ जगह बीटेक वाले एलिजिबल है। वीडियो पूरी देखिएगा तभी समझ में आ पाएगी। बिल्कुल लेटेस्ट वैकेंसी है, आज ही अपडेट हुई है, क्योंकि आपको अपनी स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा, जो कि मैं आपको डेट भी इसकी दिखा देता हूँ, जो कि आज ही ट्वेंटी एट वन को ही पोस्ट हुई है और छः दो इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब? जैसे कि आपने वीडियो के स्टार्टिंग में ही देख लिया होगा, आज की वैकेंसी में सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल वाले एलिजिबल है। दोस्तों कहाँ निकली है ये वैकेंसी, कौन सी भर्ती है, कैसे अप्लाई करना है, कैसे आगे बढ़ना है, सभी के बारे में बात करेंगे। उससे पहले बात करते हैं थोड़े से आपकी काम की। दोस्तों जैसा कि मैंने कल या परसों भी अपनी एक वीडियो में बताया था कि आपकी जॉब, आपकी जॉब में ऐसा क्या प्रॉब्लम है जो आपकी जॉब लग नहीं रही है। देखिए मैं आपके काम की बात बताता हूँ, तो इसलिए ध्यान से सुनिएगा। आपसे मैं दो से तीन चीज़ें बोलता हूँ। क्या बोलता हूँ भाई, अपनी ब्रांच और पास आउट ईयर कमेंट में मैक्सिमम मेंशन कर दिया कीजिए। उसका रीज़न क्या है, देखिए ट्वेंटी फोर आवर्स आप अ, नहीं रह सकते यूट्यूब पे, ना ही मैं रह सकता हूँ। जो मैं तो मैं तो क्रिएटर हूँ तब भी नहीं रह सकता हूँ। मैं क्या करता हूँ, अपने टेलीग्राम चैनल पे या फिर LinkedIn पे या फिर इंस्टा पे सारे अपडेट देता रहता हूँ, तो इसलिए टेलीग्राम चैनल भी फॉलो कर लीजिएगा। अब बात आई आपकी जॉब के रिगार्डिंग। दोस्तों कोई भी कंपनी, चाहे छोटी हो, चाहे छोटी कंपनी हो या बड़ी कंपनी हो, चाहे छोटी हो या बड़ी हो या कितनी भी बड़ी हो, कभी आपसे सबसे पहले तो मनी की डिमांड नहीं करती है कोई भी कंपनी। अगर आपसे कोई मनी लेता है जॉब के अगेंस्ट में, बोल चाह बोलता है एक हज़ार रुपये दे दो आपको हम यहाँ जॉब दिलवा देंगे, दो हज़ार दे दो आपको यहाँ दिलवा देंगे, या फिर दो सौ रुपये दे दो आपका यह मेडिकल फीस है, या आपसे बोलता है पचास रुपये दे दो ये आपको चार्ज बाद में मिल जाएगा, या कुछ भी बोले रिफंडेबल। देखिए वो आपसे पचास रुपये पाँच रुपये भी ले तो मान लीजिए वो आपको जॉब नहीं देने वाला, ये मैं आपको गारंटी लिख के दे दे रहा हूँ। जी हाँ, ये मैं आपको गारंटी लिख के दे दे रहा हूँ कि वो आपको कोई जॉब नहीं देने वाला है। अब बात आई अपॉर्चुनिटी की। दोस्तों कोई भी अपॉर्चुनिटी आपके सामने सबसे पहले लाने के लिए मैं आपको प्रॉमिस करता हूं, और आपकी जॉब के लिए मैं भी आपको बोलता हूं कि आपकी जॉब हंड्रेड परसेंट लगेगी, लेकिन आप अप्लाई कर दिया कीजिए। अब बात आई दोस्तों, मैं हर वीडियो में एक चीज़ बोलता हूं, मान लीजिए आप एक दिन में, एक दिन में बीस वैकेंसी को अप्लाई करते हैं, बीस जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, कुल मिला के वो छः सौ जॉब हो जाती है मंथ में। अरे यार एक, एक आदमी, एक आदमी तो जॉब देगा ना, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पर वन परसेंट तो चांस है ना। इसी की तरह दोस्तों कुछ प्लेटफॉर्म ऐसे होते हैं जहां आपको जॉब मिलती है। अब आप बोलेंगे कि यार ये छः सौ कंपनी के लिए हम अप्लाई तो कर देते हैं, लेकिन, अ, अप्लाई करें कहाँ? सबसे पहले तो आप जो है अपने Naukri dot com, Naukri dot com, LinkedIn, इसके साथ साथ कैसे, अ, दो चार प्लेटफॉर्म और मैं आपको सजेस्ट कर दूंगा, उन्हीं पे अपनी प्रोफाइल बनाइए। छोटी ऐप्स पे जो ये अपना जॉब्स, ये जॉब्स, वो जॉब्स, किसी पे कोई प्रोफाइल क्रिएट मत कीजिए। ध्यान से सुनिएगा, किसी पे कोई प्रोफाइल क्रिएट मत कीजिए, वो आपका डाटा लीक करते हैं। अब आई यहाँ क्या आपको नौकरी और LinkedIn पे क्या हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक जॉब मिलती है? नहीं, ये आपको कोई बात नहीं बोलेगा, स्पेशली कोई क्रिएटर। बट मैं आपसे हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ, वहाँ आपको कोई भी हंड्रेड सारी जॉब ऑथेंटिक नहीं होती है। बट अरे आपका डाटा लीक करके क्या ही कर लेगा वो, तो आप अप्लाई कर दीजिए। जब आपसे पैसे की डिमांड करे, इनडायरेक्टली क्या चाहिए उसे, पैसा चाहिए। जब पैसे की डिमांड करे तो उससे बोलो प्यार से, बिल्कुल प्यार से कि आप हमारी जॉब लगवा दो, फर्स्ट मंथ की जो सैलरी आएगी हम इतना कम आपको देना नहीं चाहते जो हमें भी अच्छा लग रहा है, हम फर्स्ट मंथ की पूरी सैलरी आपको दे देंगे। इस तरीके से आप अपना काम करके जॉब लग सकती है। अब बात कर लेते हैं रिक्रूटमेंट के बारे में। दोस्तों ये जो रिक्रूटमेंट आई है ये आई है भारत BPCL की तरफ से, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से। सबसे पहले हमें ये वैकेंसी कहाँ निकली है, किसके लिए निकली है, उन्हीं के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों ये भारत बीना रिफाइनरी, बीना रिफाइनरी मतलब जो है एमपी के अंदर ये वैकेंसी निकल के आई है। अब जैसे ही हम यहाँ देखेंगे Bharat petroleum corporation limited Bina refinery Madhya Pradesh. अब दोस्तों ये क्या है, ये एक अप्रेंटिसशिप है, लेकिन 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 मैं वीडियो के एंड तक आपको हंड्रेड परसेंट बताऊंगा कि अप्रेंटिसशिप करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। स्टार्टिंग में इतना बता दूं कि आपको ये जॉब ज़रूर करनी चाहिए, हंड्रेड परसेंट करनी चाहिए। अब मैं आपको बता देता हूँ, ये बीना मध्य प्रदेश की तरफ से इनवाइट किया गया है फॉर एलिजिबल होल्डर्स ड्यूरिंग 2020 में, 2021 में, 2022 में जो जो पास आउट हुए हैं, for undergoing one year apprenticeship under training amendment category graduate apprenticeship. कौन कौन सी branch? Fire and safety, BE BTech in fire safety and safety engineering, quality assurance, BSc, इसके साथ एचआर फाइनेंस में बैचलर ऑफ कॉमर्स, ये टोटल मिला के फोर्टीन वैकेंसी। अब बात कर लेते हैं डिप्लोमा वालों के लिए। डिप्लोमा वालों के लिए प्रोसेस में diploma in chemical, petrochemical, mechanical वालों के लिए मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए इलेक्ट्रिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन वालों के इंस्ट्रूमेंटेशन, सिविल वालों के लिए सिविल। टोटल फिफ्टी टू वैकेंसी यहाँ है और टोटल फोर्टीन वैकेंसी यहाँ है। अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ आपको सैलरी एटीन थाउजेंड रुपीज़ मिलेगी। मैं आगे आपको बताऊंगा कि आपको क्या ये जॉब करनी चाहिए क्या नहीं करनी चाहिए, मैं आपको सच में बताऊंगा। अब आई बात ये, इसमें क्या क्या कैटेगरी होगी, कैसे कैसे आपको क्वालिफाइंग एग्जाम और मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन। दोस्तों डिप्लोमा वालों के लिए थ्री इयर्स का डिप्लोमा चाहिए, बीई बी टेक वालों के लिए फोर इयर्स की बीई बी टेक डिग्री चाहिए। आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और अगर आपने एमपी से की है तो आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स भी चलेंगे।
एस सी एस टी वालों के लिए। Located in state of MP से आपकी की होनी चाहिए, क्योंकि इन्होंने साफ रखा है इंस्टीट्यूट, ये जैसे इन्होंने साफ साफ लिखा लोकेटेड इन मध्य प्रदेश, तो इनके लिए। इसी के साथ साथ डिप्लोमा इंटर्नशिप एंड इंटर्नशिप के लिए located in state of Madhya Pradesh, minimum eligibility आपकी रहेगी 50%। अब बात आई एज के लिए। एज के लिए इन्होंने 18 टू 27 एज रखी है, एन सी एल के लिए रखी है इन्होंने तीन ईयर का रिलैक्सेशन और एस सी एस टी वालों के लिए 5 ईयर्स का रिलैक्सेशन दिया है। अब एक साल की ये ट्रेनिंग रहेगी, प्रीवियस ट्रेनिंग एक्सपीरियंस आपका नहीं काउंट होगा। इसके साथ साथ सिलेक्शन प्रोसेस के लिए भी आपका फाइनल सिलेक्शन भी बेस्ड ऑन कम्युनिकेटिव परफॉर्मेंस उसी के बिहाफ पे दिया जाएगा। अब बात आई आपको करना कैसे है। दोस्तों ये नेट्स पोर्टल पे आपको अप्लाई करना होगा जाके। अब ये नेट्स पोर्टल क्या है दोस्तों, एन ए टी एस, नेट्स की फुल फॉर्म है नेशनल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम। अब आई बात, क्या हमें ये अप्रेंटिसशिप करनी चाहिए, क्या हमें नहीं करनी चाहिए, उसके उससे बताने से पहले मैं बता दूं कि यहाँ जो डेट रहने वाली है 28/1, मतलब आज शुरू हो चुकी है, और इसकी लास्ट डेट रहने वाली है 6/2, मतलब 6 फरवरी, और इसकी जो है लास्ट डेट और अप्लाइंग के लिए है 8/2, और ये एनरोल के लिए है। अब आई क्या हमें अप्रेंटिसशिप करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, अब मैं आपको इसके बारे में भी छोटे सा बता देता हूँ। सबसे पहले आपको जि, जिन बंदों को नहीं पता है मैं उनको बता दूं, मैं भी एक पी एस यू में ही वर्क करता हूं। मेरे अंडर भी हर छः महीने में, आठ महीने में कम से कम दस स्टूडेंट दिए जाते हैं अप्रेंटिसशिप कराने के लिए। देखिए मैं आपको दिल से बात बताऊं, कभी भी हम, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस पे बता रहा हूं कि हम कभी भी उनको अप्रेंटिसशिप जब के टाइम पे आते हैं हम उनको प्रेशराइज नहीं करते हैं, क्योंकि हमें ये ऑर्डर होते हैं कि इनको काम सिखाना है, प्रेशराइज नहीं करना है, वर्कलोड नहीं देना है। Ninety percent, ninety two ninety nine percent बंदे ऐसे होते हैं जब जो हमारे अंडर में काम करते हैं वो आते हैं, क्योंकि उनके ऊपर प्रेशर तो होता नहीं, वो आते हैं सुबह को टाइम से अपनी अटेंडेंस से बायोमेट्रिक लगाने के बाद पूरा दिन घूमते हैं, एंजॉय करते हैं ग्रुप बना के, और शाम को चले जाते हैं। हम उन्हें शुरू के एक महीना जज करते हैं या शायद बीस दिन ही जज करते हैं। जब हमें लगता है कि ये बंदे काम नहीं करने वाले हैं, हम उन बंदों को इग्नोर करने लगते हैं और हमें हमारी जेब से नहीं जाता है, इसलिए हम उनको छोड़ देते हैं उनके हाल पे। अब जो जिनको हमने उनके हाल पे पूछा तो हमारे से एक साल बाद पूछा जाता है या छः महीने बाद पूछा जाता है ये बंदों ने क्या परफॉर्मेंस किया। हम उनका परफॉर्मेंस हंड्रेड परसेंट लिख के भेजते हैं कि हंड्रेड परसेंट ओके है, बट हम इनको फर्दर वर्क नहीं करा सकते। नाइन्टी नाइन परसेंट बंदों की बात बोल रहा हूँ मैं। लेकिन एक परसेंट बंदे जो सुबह को टाइम से आते हैं, कॉन्ट्रैक्टर से अपना अच्छा मेल भाव रखते हैं, प्लस काम के लिए बिल्कुल डेडिकेटेड होते हैं, उन, उनको हम खुद प्लेस्ड करवाते हैं अपने कहीं ना कहीं सब कॉन्ट्रैक्टर पे कि हमें पता है कि ये बंदा इसके अंदर एफर्ट्स है, एफर्ट्स लगा के ये बहुत आगे बढ़ जाएगा। तो कोशिश कीजिएगा आप उन एक परसेंट बंदों में से बनिएगा। अगर 99 में से बने तो आपके लिए अप्रेंटिसशिप किसी काम की नहीं है। इसीलिए बंदे ये बोलते हैं कि मैंने अप्रेंटिसशिप के बाद मेरी जॉब नहीं लगी है, क्योंकि 99% बंदों में से ही वो होते हैं।
तो आप समझ गए होंगे पूरी कहानी। अगर जिनको नहीं समझ में आया, पाँच सेकंड वीडियो बैक कीजिए और फिर आगे फॉरवर्ड करके देखिए। ये थी आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो। जो चैनल पे नया है, चैनल को सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।